Hi guys, welcome back to the channel. So guys, बहुत सारे लोग मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं कि भैया क्लास 10th में हमको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए या फिर class 11th में प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए। कौन सा राइट टाइम होता है कि हम अपनी IIT, JEE, NEET या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, सबसे पहले मैं पॉइंट कवर करना चाहूँगा कि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करने के लिए कोई भी एक मिनिमम टाइम क्राइटेरिया नहीं होता कि आपको इतना टाइम उसमें देना ही होगा। ये आप अपने दिमाग से, अगर आपके में एक क्वेश्चन है कि मेरे को इतने ही टाइम में इसको क्लियर करना है तो वो हटा दो दिमाग से। ऐसा कोई फिक्स टाइम स्लॉट नहीं होता कि मेरे को सिर्फ दो ईयर या तीन ईयर में ही IIT JEE की प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है या फिर कंप्लीट करनी है क्रैक करने के लिए। ऐसा कोई काम टाइम ड्यूरेशन नहीं होता। सेकेंड, अगर देखो क्लास 10th का, अगर आप क्लास 10th में हो या फिर class 11th में हो, दोनों ही एक ऐसी स्टेज होती है जहाँ पर हम अपनी आगे फर्दर लाइफ के लिए सोचते हैं, कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ के लिए सोचते हैं कि हमको आगे फ्यूचर में क्या करना है, क्योंकि नाइन्थ तक हम बच्चे होते हैं एंड ट्वेल्थ के बाद हम थोड़े अपने फ्यूचर के बारे में सोचने लगते हैं। सो 10th 11th twelfth यही एक स्टेज होती है जब हम अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हैं एंड फ्यूचर के बारे में सोचते हैं तो उसके लिए हमको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो अब राइट टाइम क्या होगा हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करने के लिए, ठीक है। अब हम बात करें क्लास 10th स्टूडेंट्स के लिए। क्लास 10th का ऐसा है कि वो कभी भी अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि क्लास 10th में आप अपने बेसिक्स से स्टार्ट करते हैं। आप अपने जो सीबीएसई का सिलेबस है वो और class 11th का सीबीएसई का सिलेबस, क्लास 10th basic है, class 11th थोड़ा इंटरमीडिएट है। तो अगर आप क्लास 10th में प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो सबसे पहला आपको उस एग्ज़ाम के बारे में पता होना चाहिए। उस एग्ज़ाम के बारे में पता करो, क्लास 10th में पता करो, थोड़ा थोड़ा बेसिक पढ़ना चालू करो, एनसीईआरटी कैसे सॉल्व करते हैं, कोई एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बुक कैसे सॉल्व करते हैं, ये सब पहले क्लास 10th में करो। क्लास 10th में अगर आप ये सब कर लोगे ना तो आपके class 11th में जो छः महीने होते हैं शुरू के वो बच जाएंगे, तो आपको वो हेल्प करेंगे आपके स्कोर बढ़ाने में। तो क्लास 10th में अगर आप हो और आपको IIT JEE करनी है तो आप पहले उस एग्ज़ाम के बारे में अच्छी तरह जानो, पढ़ो उसके बारे में, उसका सिलेबस देखो और फिर अपने सिलेबस से मैच करो कि क्या मेरा सिलेबस इसके सिलेबस से है, तो मैं अगर ये बेसिक पढ़ूंगा तो क्या मेरे को हेल्प करेगा, अगर नहीं करेगा तो इनफ टाइम दो अपने क्लास 10th के लिए। जो आपके पास टाइम जितना आप निकाल सकते हो उतना टाइम दो आप IIT JEE के लिए। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बुक कैसे सॉल्व की जाती है, किस तरीके से मेरे को एक बुक को पूरा कंप्लीटली फॉलो करना है वो सीखो। तो क्या होगा, ये जो स्टेप्स है ना ये हम 11th में सीखते हैं। जो बच्चा 11th में स्टार्ट करता है वो छः महीने लगते हैं उसको ये सारी स्टेप्स कंप्लीट करने में। अगर आप स्टार्टिंग से ही कर लोगे, टेन क्लास 10th से ही स्टार्ट कर दोगे तो आपको एक और मोटिवेशन मिलता है, एक और फोर्स मिलेगा अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करने के लिए, अपनी प्रिपरेशन को बिगिन करने के लिए। अब बात करते हैं class 11th की। तो देखो, सभी ज़्यादातर लोग class 11th में ही स्टार्ट करते हैं, आप भी स्टार्ट किया होगा, मैंने भी class 11th में ही स्टार्ट किया था। तो class 11th में स्टार्ट करने के बाद क्या होता है कि हम अपने सीबीएसई सिलेबस को भी देखते हैं, हम अपने IIT JEE advance के या मेंस के सिलेबस को भी देखते हैं। बेसिकली सीबीएसई का जो सिलेबस है वो डिज़ाइन किया गया है एक आईआईटी सिलेबस की तरह। आईआईटी का सिलेबस क्या होता है, थोड़ा एडवांस लेवल का होता है, सीबीएसई का सिलेबस थोड़ा बेसिक लेवल का होता है। तो अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो कोई भी टाइम जो हमारा IIT JEE हो गया, नीट हो गया, कोई भी फिक्स टाइम नहीं है कि इतने ही टाइम में आपको कंप्लीट करना है इसकी प्रिपरेशन, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है कि कब आप एडमिशन ले सकते हो उस कॉलेज में, मतलब आ, कितने अटैम्प्ट्स के बाद आपको वो एडवांस एग्जाम नहीं देना होता। बेसिकली एडवांस में ही होता है क्राइटेरिया, jee mains में नहीं होता। तो अगर आप class 10th में या फिर class 11th में हैं, ये दोनों ही राइट टाइम है प्रिपरेशन स्टार्ट करने के। Now preparation जब स्टार्ट कर रहे हो तो क्या आपके दिमाग में होना चाहिए? सबसे फर्स्ट पॉइंट होना चाहिए, ये तीनों पॉइंट कंप्लीटली याद रखना। फर्स्ट पॉइंट होना चाहिए प्लानिंग। आप उस एग्जाम को प्लान कीजिए कि आपका वो एग्जाम है वो किस तरीके से, टॉपर्स की स्ट्रेटजीज पढ़िए कि टॉपर ने स्टार्टिंग में क्या किया था, क्या क्या मिस्टेक्स की थी। सेकेंड होता है जो प्लानिंग की है उसको आप पेपर पे उतारिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम जो अपने दिमाग में प्लानिंग करते हैं वो भूल जाते हैं, एंड जो रिटर्न होता है वो हमारे दिमाग में भी एक टाइप से रिटर्न हो जाता है, लिख जाता है दिमाग में, तो हमको वो पॉइंट्स याद रह जाते हैं। तो सेकंड उस चीज़ को लिखो कि मेरे को कैसे पढ़ना है, मेरे पास कितना टाइम बचा हुआ है, मेरे को कितना टाइम अपने बोर्ड्स में देना है। देखो गाइस, बोर्ड्स सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी रखना, IIT JEE exam सबसे सेकंड प्रायोरिटी रखना, क्योंकि बोर्ड से ही आपको IIT JEE advance या फिर मेंस में एडमिशन मिलते हैं। तो आपको पहला पॉइंट बोर्ड याद रखना है, बोर्ड के लिए भी पढ़ना है। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ बोर्ड पर फोकस करो या IIT JEE पर फोकस करो। अपना जैसे मान लो स्कूल जाते हो अगर आप, तो आपके पास सेल्फ स्टडी के छः घंटे हैं, तो सेल्फ स्टडी के छः घंटे में आप तीन घंटे स्कूल को दो या दो घंटे स्कूल को दो, चार घंटे आप IIT JEE को दो। इससे क्या होगा, आपका दोनों बैलेंस बना रहेगा एंड आपका दोनों की प्रिपरेशन हो जाएगी। एंड जब एंड टाइम होगा, अपना एग्जाम का टाइम होगा, तो आपको एक टेंशन नहीं होगी। थर्ड होता है हमारा एग्जीक्यूशन। अब जो प्लानिंग की है हमने, भाई एग्जीक्यूशन भी करना होगा। तो हम ह्यूमन हैं, हम कोई भी चीज़ को 90% 100% नहीं एग्जीक्यूट कर पाते, बट हम उसको ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे। हम जितना ज़्यादा एग्जीक्यूट करेंगे उतना ज़्यादा हमारा अगला दिन जो नेक्स्ट डे है वो बहुत बेहतर रहेगा, क्योंकि हम आज का हमारा पूरा जो शेड्यूल बनाया था हमने वो हम आज ही कंप्लीट कर पाएंगे, थोड़ा रह जाएगा तो हम कल कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा थर्ड एग्जीक्यूशन। प्लानिंग कोई भी चीज़ को बहुत ज़्यादा हंड्रेड परसेंट तक श्योरिटी बना देती है कि आप इसमें सक्सेस ज़रूर होंगे। प्लानिंग एक ऐसी चीज़ होती है जो आपको ज़रूर करनी चाहिए। आप कोई भी चीज़ कर रहे हो, कोई भी चीज़ आप अपनी लाइफ में कोई भी चीज़ कर रहे हो, प्लानिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। सो गाइज, ये तीन मेथड, शायद मुझे लगता है कि ये तीन मेथड आपको फॉलो करने चाहिए। ये तीन मेथड ही आ, एक बिगिनर को एक बिगिनर को एडवांस प्रो लेवल बना देते हैं, एक एवरेज स्टूडेंट्स को एक टॉपर बना देते हैं। ये तीन जो टिप्स हैं ये बेसिकली मेरे मेंटोर ने मुझको दी थी, तो मैं आपको एज अ ब्रदर भाई दे रहा हूँ, तो प्लीज़ इसको एक बार फॉलो करके देख लेना। एंड कोई भी फिक्स टाइम नहीं रहता, आप कभी भी दे सकते हैं। And guys one more thing मैं कवर करना चाहूँगा इस वीडियो में कि अगर आप class 10th या फिर 11th में हैं तो आपको IIT JEE के अलावा भी और भी एग्जाम्स को ट्राई करना चाहिए, क्योंकि एग्जाम से हमको हमारे स्टैंड पता चलता है हम कहाँ पर हमारे कॉम्पिटिटर्स में लाई कर रहे हैं, तो आपको वो भी एक बार ट्राई कर लेना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि आपको एग्जाम्स के बारे में नहीं मालूम कौन कौन से एग्जाम्स उसको देने चाहिए, तो एक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर देना कि भैया मेरे को प्लीज़ एग्जाम की लिस्ट बता दो कौन कौन से मेन इंपॉर्टेंट एग्जाम है, तो या तो मैं उस पर सेपरेट वीडियो बना दूंगा या फिर आपको बता दूंगा पर्सनली, ठीक है। तो वो मैं कर दूंगा, उसको कोई टेंशन नहीं लेना। और भी कोई अगर आपको दिक्कत हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, तो प्लीज़ कमेंट कर लेना, आपके कमेंट्स हमेशा welcome रहेंगे। ऐसा बिल्कुल मत सोचना कि लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, ऐसा नहीं है, तो कमेंट कर देना। और भी कुछ प्रॉब्लम हो तो वो भी बता सकते हो, ठीक है। और मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अपनी अच्छी तरह प्रिपरेशन करना, बोर्ड सब संभाल लेना, ठीक है। चलो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।